नमस्कार मैं हूँ आपके साथ रोष्णी शर्मा और आप देख रहे हैं खब और समय जगत आईए नजर डालते हैं आज की मुख्य समाचार उपर भोपाद राज़्दानी भोपाद में किसान सहर का 13 दिवेशन जो की 25,26,27 को किया जा रहा है उसमें आज दूसरे दिन महार रैली का आयोजन किया गया जिसमें देश के सभी स्थानों से किसानों ने भाग लिया इस रैली में कम से कम 10,000 की संख्या में किसान राज़्दानी पुपाल पहुचे राजानी पुपाल के लाल परेड ग्राउंड से रैली प्रारम की गई एक बड़ी विशाल रैली के रोप में किसानों ने अपना प्रदर्शन दिखाया इस मौके पर शेत्रिय संगठन मंद्री महेश चौधरी ने बताए कि यहादीवेशन तीन दिन का है यह अदीवेशन हर तीन साल में एक बार होता है कल अदीवेशन में चुनाव होंगे देश के कोने कोने से किसान आए हैं देश में किसानों को उनकी फसलों का लापकारी मूले मिले उसको लेकर भी चर्चा की जाएगी है और हमने प्रस्ताओ पास किये हैं देश में किसानों को लापकारी मूले मिले उसको लेकर और प्रिवन को लेकर प्रस्ताओ पास किए हैं हमें हाद सरोकार को देने वाले हैं यहे जो रेली है इससे देश अदिश और किसानों betrayed के जाए वए एक ब detrimental हें तो हमारी दिद्ध 1 बारे भार्टी के शुना होते थे थिप एक बार्टी के सांग चुना होते हैं नईड़ा नीवक्ति इसेai किसानों को लाप करी मुल्यों लेकर बातचीत की गई है किसान स्वालम भी बने किसान सुखी हो इस मुद्विशा के अंदर बात करें लाप करी मुल्यों पहुचाए किसानों बोपाल से खबर समय चुकत के लिए शक्ती भारती की रिपोर्ट